तो आज हम बात करेंगे एक्सेसिव स्क्रीन टाइम की। फ़ोन हो, लैपटॉप हो, इन पर देखने में आया है कि अक्सर बहुत ज़्यादा वक्त लोगों का बीतना लगा है, जिसका बुरा असर कहीं ना कहीं आपकी सेहत पर पड़ रहा है। आपको बता रहे हैं हम कि अमेरिकन ऑप्टोमेट्रिक एसोसिएशन और डेलॉइट इकोनॉमिक्स इंस्टीट्यूट की एक रिपोर्ट सामने आई है। इस सर्वे में कई चौंकाने वाली बातें सामने आई और ये सर्वे अमेरिका में किया गया है। इसमें एक एक करके हम आपको बताते हैं किस तरह से बढ़ता हुआ स्क्रीन टाइम आपका परेशानी का एक सबब बनता चला जा रहा है आपकी सेहत के लिए। अमेरिका में आपको बता दें 1000 लोगों पर यह सर्वे किया गया, जिसमें कि 18 से चौंसठ साल की उम्र के लोगों पर यह सर्वे हुआ। हर दो में से एक शख्स एक्सेसिव स्क्रीन टाइम का शिकार उसमें पाया गया, यानी कि सात घंटे से ज़्यादा वक्त वो अपना स्क्रीन पे बिता रहा है, चाहे फिर वो लैपटॉप हो, मोबाइल हो या अन्य चीज़ें हो या टेलीविज़न ही क्यों ना हो। इससे क्या समस्या आ रही है? इससे अक्सर देखने में आ रहा है कि सिर दर्द की शिकायत हो रही है, ड्राई आई लोगों को एक ये बहुत बड़ी समस्या आ रही है। इसके अलावा गर्दन और पीठ में, क्योंकि पोस्चर आपका अक्सर जब स्क्रीन टाइम आपका बढ़ता है, पोस्चर पे आप ध्यान नहीं देते, तो गर्दन और पीठ के दर्द की शिकायत का भी लोगों ने बताया उस बारे में। इसके अलावा अमेरिका में इसके निदान पर, यानी इन समस्याओं से निदान पर सालाना तिहत्तर बिलियन डॉलर खर्च हो रहा है। इस रिपोर्ट में ये बात भी सामने आई है। और सिर्फ आंखों पर ही नहीं बल्कि पूरे शरीर पर इसका असर, स्क्रीन टाइम जब बढ़ जाता है उसका असर देखने को मिला है। जैसे कि आप फटीग, यानी आपको थकान महसूस होने लग जाती है जब आप एक्सेसिव स्क्रीन टाइम उस पर लगाते हैं। इसके अलावा आपका बिहेवियरल चेंज हो जाता है, आक्रामक व्यवहार हो जाता है, चिड़चिड़ापन आ जाता है। तो एक्सेसिव स्क्रीन टाइम दरअसल किसको मापा जाए, किसको कहा जाए, इसके बारे में बात करते हैं। ये माना जा रहा है कि हर दिन सात घंटे या उससे ज़्यादा अगर आप वक्त बिता रहे हैं तो ये बहुत ज़्यादा वक्त है, अत्यधिक स्क्रीन टाइम इसे कह सकते हैं। हालांकि कोई आधिकारिक नंबर नहीं है कि इतने घंटे इसको एक्सेसिव माना जाएगा, लेकिन एक मोटा तौर पे माना जा रहा है कि सात घंटे से ज़्यादा अगर आप वक्त बिता रहे हैं तो वो एक्सेसिव स्क्रीन टाइम में काउंट किया जाएगा। इसके अलावा इससे समस्या ये भी आई है कि बहुत से लोगों को माइग्रेन की शिकायत है। माइग्रेन और स्क्रीन टाइम का आपस में संबंध भी देखने को मिला है। अब आपको ये भी बता दें कि कैसे ये आपकी आंखों के लिए बेहद घातक है। इससे ड्राई आई की समस्या होती है, जैसे कि हमने पहले भी बताया, आंखों में नमी कम हो जाती है जिसे ड्राई आई कहते हैं, धुंधला दिखना शुरू हो जाता है। इसके अलावा सिर दर्द की एक समस्या से लोग दो चार हो रहे हैं। इसके अलावा आपकी मांसपेशियों में थकान महसूस होती है, स्टिफनेस आ जाती है, अकड़न महसूस होती है मसल्स में और गर्दन में दर्द रहता है। और छोटे बच्चों को खास तौर से ध्यान इस पर देने की उनके माता-पिता को ज़रूरत है, क्योंकि छोटे बच्चे जब बहुत ज़्यादा स्क्रीन टाइम उस पर व्यतीत करने लग जाते हैं तो उनकी नज़र कमज़ोर हो जाती है, क्योंकि उनकी जो मसल्स हैं वो धीरे धीरे डेवलप हो रही होती है। जब उस छोटी कच्ची उम्र में अगर वो ज़्यादा स्क्रीन उस पर वक्त बिताते हैं तो उनकी नज़र कमज़ोर होने का डर रहता है। अब कैसे इससे आप बचाव कर सकते हैं उस पर भी बात करना बेहद ज़रूरी है। इसके लिए आप कर ये सकते हैं कि वक्त वक्त पर स्क्रीन से थोड़ा सा ब्रेक ले लें, जानकर, मतलब कि आपको कोशिश करनी होगी, एफर्ट डालना होगा इसके लिए। और फ़ोन आप एक तरफ रखकर कुछ देर के लिए हो सके तो वॉक करें। फ़ोन को एक साइड पर रख दें, अपने डेस्क पर रख दें या कहीं रख दें और उससे दूरी बनाकर थोड़ा वॉक करें। और एक साथ हो सके तो कई डिवाइस पर लोग काम करते हैं, इस तरीके का वर्क कल्चर है, ऑफिसेज में भी देखा गया है कि एक साथ कई डिवाइस पर काम करना होता है, तो उससे अगर आप कैसे बच सकते हैं उसके लिए आपको कहीं ना कहीं एक तरीका खोजना होगा। साथ ही साथ आपको बता दें, स्क्रीन को हो सके तो 20 से 28 इंच की दूरी पर रखें। आपका जो फेस है और स्क्रीन की दूरी जो है 20 से 28 इंच की दूरी उसमें रहनी चाहिए। साथ ही साथ आपको पोस्चर का भी ध्यान रखना है, उसके लिए बैठने के लिए आपको कुर्सी और डेस्क का इस्तेमाल करना है और काम के दौरान सही तरीके से बैठने पर गौर करना होगा आपको, क्योंकि गर्दन या आंख में, ये भी बताया जा रहा है, गर्दन हो या आंख में दर्द हो तो तुरंत जो स्क्रीन है उससे अपने आप को हटा लें, वहीं पे रुक जाएं। आंखों में परेशानी अगर होती है तो तुरंत आप डॉक्टर से मिलें और रेगुलरली अपना चेकअप कराते रहें। एक और आंकड़ा इस वक्त उस पर भी बात करने की ज़रूरत है। हाल ही में 43 देशों का एक रिकॉर्ड भी सामने आया है जिसमें ये पता चला है कि किस देश में औसतन कितना स्क्रीन टाइम लोग अपना उस पर लगा रहे हैं। और यहाँ पर अगर हम बात करें तो दक्षिण अफ्रीका यानी साउथ अफ्रीका टॉप पर है, वहाँ पर लोग औसतन 10 घंटे 46 मिनट लगा रहे हैं। फिलीपींस की बात करें तो यहाँ 10 घंटे 27 मिनट, ब्राज़ील में 10 घंटे 19 मिनट, सिंगापुर की बात करें तो यहाँ पर 7 घंटे 28 मिनट और भारत की बात करें तो यहाँ 7 घंटे 18 मिनट और ग्लोबल औसत अगर निकालें तो 6 घंटे सत्तावन मिनट, यानी एक बहुत लंबा वक्त लोग अपना स्क्रीन पर बिता रहे हैं। और हमने ये देखा था कोरोना टाइम में बहुत सी मजबूरियां थी, वर्क फ्रॉम होम चल रहा था, लोग ऑफिस नहीं जाते थे, इसकी वजह से लैपटॉप पर काम करते थे या फिर ऑनलाइन क्लासेस हो रही थी, तो उस वक्त एक मजबूरी थी। लेकिन बहुत से लोगों को अब इसकी कहीं ना कहीं लत लग गई है। तो ज़रूरी है आपको चेतना आप में आने की और आपको एक कहीं ना कहीं चेतावनी भी है, क्योंकि इसका health का इम्पैक्ट सबसे ज़्यादा आपकी सेहत पर इसका असर पड़ रहा है, तो ज़रूरी है उस पर गौर करें और कम से कम स्क्रीन का इस्तेमाल करें।